नमस्ते अब्रिवन आज हम लोग बात कर रहे हैं रेडियल जे फॉर्टीट याई बॉक्स का क्या यूज होता है और रेडियल में क्या स्पेशल है आज हम लोग ये बात करेंगे इसकी डिया बॉक्स का क्या यूज है एक बार इस पर थोड़ा साबाद कर लेते हैं इसका में यूज होता है इंपिडिंस मैचिंग और अन बैलंस सिगनल को बैलंस में रण नवर्ट करना थोड़ा यह समझ लेटेंगे कैसे करता है तो अगर हम अपने इस्टुमेंट्स पर गिडार और कीज पर अनेट करते हैं इस बहुत होट सिंगनल होता है और हम पाट के थूरू सूटबल बनाते हैं जूँ हमारा कॉंसल का माईक इंपूड्स को ले सके और अन बैलंस में जो आपने देखा होगा कि हमारे गिडार्ज आइंड़ कीज जो होते हैं उन पे जो के तो आप वहां से कनेट करते हैं डियाई पे और डियाई से जो केबल निकलता है वो निकलता एक्सलार उपूट विट विट वुट जिसमें तीन सब्सक्राइब अब आते हैं कि डियाई बॉक्स की टाइप के एक्टिव पैसिप डियाई बॉक्स में बैटरी का कोई जरूरत नहीं होता और नहीं वहां पर फैंटम का जरूरत होता है यह बेसिकली एक सब्सक्राइब अगर हम बात करें तो आक्टिव के लिए आपको बैटरी चाहिए होता है या फिर फैंटम पावर से वह पावर्ड होता है जो हमारा एक्सलार और चैक केबल के रूँचा एक बेसिक डिफरेंच है अब हम लोग यह जे 48 का बेसिक समझ लेते हैं कि जिसमें स सबसे पहले अगर आप यहां पर देख रहे हैं यह 15 डीबी पाड यह माइनस 15 डीबी पाड है जब आरा इंस्ट्रूमेंट से बहुत होट सिगनल जबाएगा अट लीस्ट सम माइनस 15 डीबी यहां से कट डाउन कर सेंगे और टी एट वोल्ट बैंटम है और इस डिया का सब सबसे बेतर पाट ही है सबसे बेस्ट पाट ही है कि इसके अंदर को वाट Merci लगता है आपका बैटरी का बचट हो रहा है दूसरा बात कि जब बैटरी को हम लोग यूज करते हैं जैसि बैटरी डाउन होनी शुरू होती है कहिने कि नौिज आना शुरू होता है वो प्रणल् आपका XLR के तुरू याने के कॉंसोल से आप जो फैंटम देंगे उससे ये पावर होगा और उसका सिंबल आपको ये LED बिलिंक कर चाहिए दूसरा मर्ज को ऑप्षिन है ये बहुत कम डियाइज पे देखने को मिलता है तो बैसकली यहां पर क्या है ये इन्पुट है आपका इसकली ये लिंक होता कि है कि आपका गिटार यहां पर कनेक्ट हुआ यह सब्सक्राइब कोई साब इंस्ट्रूमेंट यहां पर कनेक्ट हुआ यहां से आप एक आउट देते हैं एम्प्लिफायर के लिए जो फॉल्ट फोल्बैक होता है मुजिशन के लिए और यह आउट कान्सूर्ट पर चला जाता लेकिन इस मर्ज के थुरू अगर आप इस मर्ज के थुरू आप इन दोनों को एजन इंपूट यूज कर सकते हैं फोज अगर आपके पास दो इन पूद हैं स्टीडियो आपको सिंग्ल बोनो आउट पूट निकालना है कि तो आप इसको मॉच् करने यहां पर बहुत बार हम लोग क्या करते हैं कि यहां से हमरा इंस्रूमेंट कनेक्ट हो और यह एंप को चला गया और सके साथ बहुत लोग आयम पड़ माइंक भी करते है अगर रिधा से जो सिगनल कॉन्सुल पर जा रहा है और जो यहां से डी आए का आउटपूट सिंगनल कॉंसोल पे जा रहा है इन दोरू में फेज कैंसलेशन का इस्यू हो सकता है होता भी है बहुत बार तो अगर आपने डी आए को यहां से इसका पॉलारीटी चेंज कर दिया तो आपका वो कैंसलेशन देन हो जाएगा यहां पे लो कट है यह माइनिस 6 db कट कर सकता है दूसरा ग्राउंड है क्राउंड में दो तीन चीज़े हम समझ लेता हैं ग्राउंड में नौईज जनरेट होता है लेकिन इन नौईज जनरेट हो रहा है और इस एंड पे गलती है आप कॉंसान फॉल्टी है यह समझने के लिए च्छोटा सा ट्र कि एसका जाता है उसका यह मतलब है कि गई अर्थिंग का फॉल्ट है और जैसी वो अपने स्ट्रिंग्स पर हात लगा देए वो प्रोडिय चला जाता है अरो हाता है फेट से नौज ल फॉल्ट कि पहला चाईजे में काई गीटाराण फॉल्टी है इसका मतलब उसकरने लिफ्स को यहां से केंइसल आउट अब रेडियल में क्या अलग है क्या स्पेशल है यह समझ लेता है इसका जो सबसे में जो चीज होती है वह हमको चड़े होता है रेंटिल के लिए की रफ और गिर गया या ट्रांस्पोटेशन में अगर कुछ प्रॉब्लम हो भी गया तो इसका बॉडी सेफ रहे वो सेफ रहे उसके सबसे अच्छा बात यह है डियाई एस रेडियल डियाई में जे फॉर्टीएट वेल्ड़ आई बीम से बना है वेल्ड़ आई बीम अलुमिनियम कंस्ट्रॉक्शन का एक स्टैंडर्ड है जिसके अकॉर्डिंग यह बहुत ही रफ एंटाफ है यह मिलिटरी ग्रेड यूएस मिलिटरी ने एक स्टैंडर्ड निकाला था इसका मतलब यह है कि यूएस मिलिटरी ग्रेड के स्टैंडर्ड के खरा उतरता है इसी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको पहले भी बताई थी जे फॉर्टी एट में नाइन वोल्ट का बैटरी नहीं लगता यह डिरेक्टली आपके कॉंसोल से पावरड अफ होता है और इसका सबसे बड़ा फाइदा यह है कि नॉइज का इश्यू ट्रैकल का इश्यू आपको नहीं मिलता है विकास जो बैटरी वाले डियाई होते हैं जैसी बैटरी डाउन होना शुरू होता है तो नॉइज आना यहां पर यह इश्यू नहीं मिलेगा अगीन यह वही बात कह रहे हैं 15 db पैट जो हमने बात कर लिया है और 48 वोल्ट फैंटम पावर जब आप 80 हट्स का बटन प्रेस करते हैं सबोज आप अकुस्टिक गिटार पर आपको बहुत लो एंड इस्टब कर रहा है आप 80 हट्स क करते हैं माइनस सिक्स की लिए इसको प्रेस करते हैं आपको 48 का भी बिलिंक वहां पर हो जाएगा एक के यह भी सिंबल है आपको बता लग जाएगा कि आपका वहां से फैंटम है मर्ज फंक्शन में आपको बताया था कि इंपुट और थू आउट यानि इंपुट और जो हेवी ड्यूटी बेक्ट इनमेल से बनावा है यह पेंट का क्वालिटी होता है और यह पेंट बहुत आसानी से निकलता नहीं तो बहुत बार आपने देखा हुआ कि रेंटल कंप्रीज में जो डियाई या कोई भी एक्यूमेंट्स होते हैं उनका प्रिंट निकल जाता है इसा लगता है कि बहुत पुराना है इसमें यह इशू भी नहीं रहेगा यह काफी टाइम तक एकदम न्यू जैसा लगेगा और इसका जो एक्सलार आउटपुट है वो 600 ओम बैलिंस्ट एक्सलार आउटपुट है और इसका आउटपुट को आप मुस्त तीन सो मीटर तक सेंड कर सकते एक्सलार केबल को और उसमें नौइस का इशू मिनीमम रहेगा आइधिंग ना के बराबर रहेगा कि अरटी रिवर्स का हमने बात कर लिया है कि प्लारिटी रिवर्स दो में रीजिन्स होते हैं या तो आपने आंप को भी माइक किया हुआ है और या का थू आउट जो लिंक है वो एम पे जा रहा है और इन दोनों से कैंसलेशन हो रहा है पहला रिजन यह दूसरा यह कि पाइपास फिल्टर ग्राउंड लिफ्ट का हमने बात कर लिया कि अगर इस्टुमेंट में ग्राउंड का प्रॉब्लम है या फिर कॉंसोल की साइट से प्रॉब्लम है तो हम यहां से इसको सॉट आउट कर सकते हैं और पैचिंग देख लेता है कैसे यह पैचिंग होता है आप देख रहे हैं कि यह इस्टुमेंट है इसका इंपुट आया यहां से एक लिंक या थ्रू आउट जो है को एंप गया बार इसी एंप पर एक माइक भी लगा देते हैं उस केस में आपको प्लायरेटी का जरूरत हो सकता है इस कैंसलिशन को आउट पूट जाता है आपक जिसमें आप एक साथ स्टीरियो इस्टुमेंट कर सकते हैं जैसे आपका की बोर्ड हो गया और या डीजे के लिए आपको आड़ करना है तो थैंक यू सो मच